दोस्तों ये बात हम सब जानते हैं कि सांप और नेवले की लड़ाई में जीत हमेशा नेवले की होती है और वो सांप के टुकले टुकले करके उसे खा जाता है लेकिन क्या नेवला सांपों के राजा किंग कोब्रा को मार सकता है आईए जानते हैं आपको बता दूं कि नेवल से एक एफरीकन हाथी को भी मार सकता है दोस्तों नेवले की पकड़ बहुत मजबूत होती है जिसे छोडाना नामुम्किन होता है वहीं दूसरी तरफ किंग कोब्रा की लंबाई करीब 18 फिट तक होती है जिसका फायदा उठा कर अपने शिकार को जकड़ लेता है साथ ही कोब्रा को दुनिया का सबसे बुद्धिमान साप भी माना जाता है बात करें इन दोनों के बीच लडाई की तो अगर किंग कोब्रा ने नेवले को डस लिया तो नेवला कुछ देर के लिए कमजोर हो जाएगा जिसका फायदा उठा कर कोब्रा उसे जकड़ कर मार सकता है लेकिन अगर नेवला हमले से बच गाया तो वो कोब्रा को बुरी तरह घायल कर सकता है इसमें कोब्रा के जीतने के 40% चांसेज है वैसे आपको क्या लगता है कौन जीतेगा